The number of optically active structural isomers of C4H9Br is. अब देखिए, सबसे पहले तो C4H9Br के अगर आप स्ट्रक्चरल आइसोमर्स बनाना, आइसोमर्स बनाना चाहें तो देखिए सबसे इजी तो आपका ये हो गया। दूसरा अगर आप चाहें तो जैसे, अ, सी एच एक, अगर यहाँ पे मैं सी, आ, देखिए ये सी एच टू है ना, ये एक दूसरा ये हो जाएगा, सामने आपको, ठीक है। एक तीसरा है, ये बी आर को उठा के यहाँ डाल दूं मैं, C H three C H two C H B R C H three, तीन बन गए। और एक सिंपल है, इस बी आर को उठा के यहाँ डाल दूं, राइट। तो ये आपका हो गया फोर। इसके अलावा कोई बनते हैं? नहीं बनते, ठीक है। Now optically active isomers के लिए आपको क्या सबसे पहले ढूंढना पड़ता है? Chiral carbon. अगर इसमें कोई कायरल कार्बन है, कायरल सेंटर है, तो इसका मतलब वो मॉलिक्यूल optically active हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब अब इसमें कायरल सेंटर है। कायरल सेंटर क्या होता है? एक कार्बन है, उसकी सबकी सब वैलेंसीज जो है वो डिफरेंट होनी चाहिए। अब इसमें सी है, दो एच है, ये दो एच, तीन एच, नो कायरल कार्बन। इसको देखते हैं क्या इसमें कायरल सेंटर है? ये तो नहीं है, तीन एच जुड़े हैं, ये नहीं है, ये क्या ये है, एक एच जुड़ा है, एक ही जुड़ा है, लेकिन दो सी एच थ्री जुड़ गए, तो ये भी कायरल सेंटर नहीं बनेगा, इस पे तो ये है ही नहीं कुछ भी। अब नाउ यहाँ देखें तो ये नहीं है, ये नहीं है, यहाँ ये है। कैसे? एक एच जुड़ा हुआ है, एक सी एच थ्री, एक बी आर, ये तो ये एक कायरल सेंटर है, ठीक है, कायरल कार्बन, तो इसका मतलब optically active. लेकिन अगर आप इसको देखोगे, इसमें तो सी है ही एक, लेकिन सब के सब ये तीनों सेम वैलेंस है, इसका मतलब ये भी नहीं है। तो दो number of active, active structural isomers कितने हो जाएंगे इसके? वन। आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वन।